जैसे जैसे आम चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, सियासी फिजा में राजनीतिक जंग भी तेजी पड़ रही है। नए साल के पहले हफ्ते में ही देश के दो राज्यों के सीएम पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को केंद्रीय एजेंसी ईडी समन पर समन भेज रही है। ईडी ने केजरीवाल को दिल्ली में शराब नीति घोटाले मामले में समन भेजा है। वहीं हेमंत सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में ईडी सात बार समन भेज चुकी है। दोनों सीएम अभी तक केंद्रीय एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए हैं। दोनों ही दल आरोप लगा रहे हैं कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार उन्हें गिरफ्तार करने की साजिश कर रही है। चूँकि मौसम चुनाव का है तो सभी दल एक दूसरे पर हमला बोल रहे हैं। राजनीतिक पार्टियां ईडी के समन में सियासी नफा नुकसान ढूंढ रही हैं। भ्रष्टाचार के खिलाफ ही आम आदमी पार्टी का गठन करने वाले अरविंद केजरीवाल अपने राजनीतिक जीवन में एक मुश्किल संकट से गुजर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के सीएम पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा रही है। ईडी ने केजरीवाल को अपने पास पेश होने के लिए तीन बार समन भेज चुकी है। आप और केजरीवाल इसे केंद्र सरकार की साजिश बता रहे हैं। आपने कहा है कि केजरीवाल को चुनाव प्रचार से रोकने के लिए यह साजिश रची जा रही है। उधर बीजेपी सरकार पर भ्रष्टाचार को लेकर हल्ला बोल रही है। दिल्ली शराब घोटाला मामले में ही राज्य के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह इस वक्त जेल में हैं। अब केजरीवाल को भी गिरफ्तार कर सकती है। केजरीवाल की पार्टी कह रही है कि सीएम ईडी की जांच में सहयोग को तैयार हैं, लेकिन उनको भेजा गया समन पूरी तरह गैर कानूनी है। आपके लिए अभी दोहरी मुसीबत आ गई है। पार्टी के दो बड़े नेता जेल में हैं और सीएम केजरीवाल को भी ईडी का समन आ चुका है। कुछ महीने बाद ही लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। पार्टी दिल्ली और पंजाब में चुनाव की तैयारियों में जुटी हुई है। अगर ऐसे में केजरीवाल की गिरफ्तारी हो जाती है तो पार्टी के लिए एक यह बड़ा झटका होगा। केजरीवाल पार्टी के स्टार प्रचारक हैं। अगर ईडी उन्हें गिरफ्तार करती है तो पार्टी का चुनावी भविष्य पर असर पड़ना तय है। हालांकि अभी तक केजरीवाल ईडी के सामने पूछताछ के लिए पहुंचे ही नहीं है। बीजेपी तो यह आरोप लगा रही है कि केजरीवाल थर-थर कांप रहे हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी भी राजनीतिक दाव पेच में जुटी हुई है। फिलहाल केजरीवाल ईडी के समन से बच रहे हैं। पार्टी की कोशिश है कि इस मामले में जितना देर तक खींचा जा सकता है खींचा जाए। केजरीवाल आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी 2024 के चुनाव से पहले विपक्षी आवाज को दबाने की कोशिश कर रही है और पार्टी अब ईडी के समन का जवाब कानून के मुताबिक देने की बात कर रही है। वहीं सियासी विशेषज्ञ बता रहे हैं कि जिस तरह से बीजेपी अब केजरीवाल को कट्टर ईमानदार बता रही है, इसका असर लोकसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है, क्योंकि केजरीवाल भ्रष्टाचार के खिलाफ ही चुनकर आए थे। राजधानी में लोकसभा के सात सीटें हैं और अभी सभी सीटें बीजेपी के पास हैं। केजरीवाल को भ्रष्टाचार के मुद्दे पर घेर कर बीजेपी आप पर मानसिक दबाव बढ़ाना चाहती है। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के साथ आम आदमी पार्टी दिल्ली में सीट शेयरिंग अभी फिक्स नहीं हो पाया है। ऐसे में आपके लिए एक बार फिर दिल्ली में पेच फंस सकता है। पार्टी का लोकसभा में अभी कोई सांसद नहीं है। पार्टी पूरी कोशिश कर रही है कि उसका लोकसभा चुनाव में प्रदर्शन अच्छा हो ताकि रिजल्ट के बाद पार्टी मोलभाव करने में आगे रहे। वहीं झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को भी ईडी अब तक सात बार समन भेज चुकी है। सातवें समन भेजते हुए ईडी ने उन्हें हर हाल में पेश होने को कहा है। अभी तक ईडी के समन से बचते रहे, फिर जेएमएम नेता इस बार घिर गए हैं। कयास है कि सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तारी का डर सता रहा है। इसी कारण वह अपनी जगह पत्नी कल्पना सोरेन को सीएम का दाव खेल सकते हैं। बीजेपी नेता भी राज्य में ऐसा दावा कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि सोरेन ने पत्नी को सीएम बनाने के लिए दाव चल दिया है। राज्य के गांडेय विधानसभा क्षेत्र से पार्टी के विधायक सरफराज अहमद ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ये सीट जेएमएम के लिए काफी मुफीद मानी जाती है। अगर मनी लॉन्ड्रिंग केस में हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी होती है तो वह अपनी पत्नी के लिए सीएम पद की फील्डिंग पूरी तरह से कर चुके हैं। झारखंड में इसी साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं, जबकि लोकसभा चुनाव तो बस मुहाने पर खड़ा है। राज्य में लोकसभा की चौदह सीटें हैं। बीजेपी हेमंत पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाती रही है। दूसरी तरफ बीजेपी ने राज्य का अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को बनाकर आदिवासी दाव पेंच चल दिया है। यानी अगर हेमंत की गिरफ्तारी हुई तो भगवा दल उन्हें भ्रष्टाचारी बताते हुए जमकर निशाना साधेगी। दूसरी तरफ अगर कल्पना सीएम बनती हैं तो पार्टी हेमंत सोरेन पर वंशवाद का दबाव बढ़ाने का आरोप लगाएगी। यानी लोकसभा चुनाव से पहले झारखंड के सीएम बुरी तरह फंस चुके हैं।